So Hi Everyone, फिर से एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप सभी झारखंड के रहने वाले हैं और आपके पास राशन कार्ड है लेकिन आपके राशन कार्ड में डेट ऑफ बर्थ गलत है यानी कि mismatch है, तो घर बैठे ऑनलाइन कैसे अपने राशन कार्ड में डेट ऑफ बर्थ को चेंज करेंगे यानी कि सुधार करेंगे, आज की इस वीडियो में हम लोग स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहें। साथ ही दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। वीडियो पसंद आए या फिर हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले तो आप लोग खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग के इस ऑफिशियल पोर्टल पे आ जाना है। मैंने इस पोर्टल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, आप क्लिक करके इस पोर्टल पे विजिट कर सकते हैं। जब आप लोग इस पोर्टल पे आ जाते हैं तो ऊपर में जो है ऑनलाइन का एक आइकन मिल जाता है, इस पर कर्सर को लेकर के आना है। अब आप लोग को यहाँ पे दो चार ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, तो यहाँ पे जो सेकंड में देख रहे हैं ऑनलाइन आवेदन का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। अब आप सब E R C M S अनुरोध के पेज पर आ जाते हैं तो यहाँ से आप लोग ऑनलाइन एक राशन कार्ड बना सकते हैं, यानी कि न्यू राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं।
फिलहाल हम लोग को डेट ऑफ बर्थ में करेक्शन करना है यानी कि सुधार करना है।
तो यहाँ पर जो कार्ड होल्डर लॉगिन का एक आइकन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे राशन कार्ड में दो तरह से लॉगिन हो सकते हैं, एक आपको जो है आधार का ऑप्शन मिल जाता है, एक आपका राशन कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है। तो हम यहाँ पे राशन कार्ड के द्वारा लॉगिन होने वाले हैं, तो यहाँ पे जो नीचे लॉगिन का आइकन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेते हैं। अब हम लोग जो है राशन कार्ड लॉगिन वाले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे राशन नंबर को इंटर कर लेना है। उसके बाद कार्ड टाइप में यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है कि आपका जो राशन कार्ड है वो पीएच कार्ड है यानी कि लाल कार्ड है या फिर ग्रीन कार्ड है, जो भी है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड को इंटर कर लेना है। तो पासवर्ड में यहाँ पे हेड ऑफ फैमिली के आधार का जो है लास्ट फोर डिजिट को इंटर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा जिस टाइप का है कैप्चा को भर लेना है। देन लॉगिन वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है। अब आपके आधार के साथ जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है यानी कि लिंक है, उसमें एक ओटीपी भेजा गया होगा, उसको यहाँ पे भर लेना है। देन सबमिट वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है। अब आप सबका डैशबोर्ड यहाँ पे खुल जाता है, जिसमें आप लोग का डिटेल्स देखने को मिल जाता है। अब आप लोग थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे देखेंगे तो आपके राशन कार्ड में जितना मेंबर ऐड है सभी का डिटेल्स भी यहाँ पे शो रहता है, यानी कि मेंटेन रहता है।
अब यदि आप लोग डेट ऑफ बर्थ में करेक्शन करना चाहते हैं यानी कि सुधार करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो येलो कलर में देख रहे हैं चेंज डीओबी, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद रिक्वेस्ट फॉर डीओबी वाले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाते हैं, तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है।
नीचे यहाँ पर परिवार के किसी एक सदस्य को जो है सेलेक्ट कर लेना है। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके परिवार में जितने लोगों का राशन कार्ड में नाम है सभी का नेम यहाँ पे शो हो जाता है, तो किसी एक को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे यहाँ पे उनके आधार नंबर को इंटर कर लेना है। जब आप लोग आधार नंबर को भर लेते हैं उसके बाद जो वेरीफाई वाला आइकन है उस पर क्लिक करके जो है आधार को वेरीफाई कर लेना है।
जब आप लोग का आधार नंबर वेरीफाई हो जाता है तब आप लोग का जो है सेकेंड स्टेप यहाँ पर खुल जाता है। तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है।
नीचे यहाँ पे सेलेक्ट मेंबर में आप जिनके भी डेट ऑफ बर्थ में करेक्शन कर रहे हैं यानी कि सुधार कर रहे हैं उनके नेम को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सेलेक्ट DOB में यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेना है। याद रखना है आपके आधार कार्ड में जो डेट ऑफ बर्थ है उसी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे मेंटेन करना है यानी कि सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को अपलोड कर देना है।
जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस वाले फॉर्म को भर करके स्कैन करके यहाँ पे अपलोड कर देना है। यदि आप लोग के पास सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म नहीं है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, उस वीडियो को देख करके आप लोग जो है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप लोग सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को यहाँ पे अपलोड कर देते हैं तो नीचे जो सेंड रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। अब कुछ इस तरह का जो है एक्नॉलेजमेंट यहाँ पे जनरेट हो जाता है, तो इसका एक प्रिंट निकाल करके अपने डीलर को दे देना है।
10 से 15 दिन में आपके राशन कार्ड में आपका डेट ऑफ बर्थ चेंज हो जाता है। तो I hope इस वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि घर बैठे जो है ऑनलाइन किस प्रकार से राशन कार्ड में डेट ऑफ बर्थ को चेंज किया जाता है यानी कि सुधार किया जाता है। वीडियो यदि आप लोग के लिए हेल्पफुल हुआ हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। अब हम लोग मिलते हैं इसी प्रकार के न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।